विधानसभा में विपक्ष सरकार को घेर रही है, तो वहीं नीतीश कुमार ने हिंसा को साजिश का नतीजा बताया।
नीतीश कुमार ने एक बार फिर कहा कि दोनों शहरों में दो लोगों ने इधर उधर किया, एक राज कर रहा है और दूसरा एजेंट है।
तब से कुछ ही देर पहले दंगों को लेकर नीतीश का बयान, उन्होंने कहा कि बिहार में सब कुछ जानबूझकर करवाया जा रहा है, केंद्र में लोग बैठे हुए हैं, यहाँ एजेंट छोड़ दिए हैं जो इस हिंसा को अंजाम दे रहे हैं। हिंसा की जांच जारी है, जल्द खुलासा होगा किसने ये हिंसा कराई है। ये प्रायोजित तौर पर की जा रही है, इसमें राज्य सरकार की नाकामी नहीं है।
तो आज बिहार हिंसा पर विधानसभा में भी जबरदस्त हंगामा रहा, जमकर बवाल होता रहा, लेकिन उसके बावजूद अभी भी वहां विधानसभा की जो कार्यवाही है वो चल रही है, बोलने का मौका दिया जा रहा है, लेकिन वेल में आकर जो विपक्ष है वो प्रदर्शन करता हुआ भी नजर आ रहा है। हालांकि विधानसभा के बाहर भी विरोध प्रदर्शन किया गया और ये कहा गया कि हिंसा पर नीतीश खामोश हैं, दो शहर जल रहे थे और वो इफ्तार पार्टी में व्यस्त थे। वहीं दूसरी तरफ नीतीश से जब ये सारे सवाल पूछे गए तो उनका कहना था कि प्रशासन की कहीं कोई चूक नहीं है, नजर बनाए हुए हैं, इसमें दो लोगों के कारण ये हुआ, एक राज कर रहा है और दूसरा उनका एजेंट है जो ऐसी हरकतें करके माहौल जो है बिहार का वो खराब करने की कोशिश कर रहा है।
ये व्यवहार हो रहा है विपक्ष के साथ। ये व्यवहार विपक्ष के साथ। ये ये व्यवहार विपक्ष के साथ। मार्शल से।
तो ये बिहार विधानसभा की तस्वीरें, बिहार विधानसभा के बाहर जहां पर हंगामा कर रहे विपक्ष के नेताओं को वहां से हटाया जा रहा है, जिसके बाद विपक्ष के नेता कह रहे हैं ये व्यवहार हो रहा है विपक्ष के साथ।
ये व्यवहार हो रहा है विपक्ष के साथ। ये व्यवहार ये व्यवहार हो रहा है विपक्ष के साथ। ये व्यवहार विपक्ष के साथ। मार्शल से। ये व्यवहार हो रहा है विपक्ष के साथ। ये व्यवहार विपक्ष के साथ। मार्शल से।
विधानमंडल के बजट सत्र का आज आखिरी दिन है और आखिरी दिन भी आज देखिए आपको दिखाते हैं, जब विधानसभा की कार्यवाही शुरू नहीं हुई है उसके ठीक पहले बीजेपी के विधायकों ने सदन पोर्टिको में प्रदर्शन शुरू कर दिया है। बीजेपी के विधायक जो है इस वक्त सासाराम और जो बिहार शरीफ की घटना है उसको लेकर के कहीं ना कहीं सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं, हाथों में प्ले कार्ड है और सरकार से ये डिमांड है बीजेपी के विधायकों की कि किसी भी स्थिति में जो दोषी हैं सासाराम और बिहार शरीफ की घटनाओं के लिए उन पर कार्रवाई की जाए और एन आई ए जांच की मांग जो है वो भी कर रहे हैं बीजेपी के विधायक। इस वक्त उनके हाथ में जो प्ले कार्ड है उनको अगर आप देखिए देखिए एन आई ए जांच की मांग जो है वो आ, लिखे हुए स्लोगन वाले प्ले कार्ड्स बीजेपी के विधायकों ने ले रखा है और सदन की कार्यवाही शुरू होने वाली है। उसके पहले ये प्रदर्शन कहीं ना कहीं बताता है कि जब विधानसभा की कार्यवाही आज बजट सत्र के आखिरी दिन शुरू होगी तो सदन के अंदर भी इस मसले पर हंगामा देखने को मिलेगा। जो तमाम नेता हैं इस वक्त बीजेपी के, वो सदन पोर्टिको में प्रदर्शन कर रहे हैं, उनकी तरफ से नारेबाजी हो रही है और ये जो तस्वीरें हैं वो कहीं ना कहीं ये मैसेज देती हैं कि विधानसभा का ये सत्र जब आज अपने आखिरी दिन में है तो किस तरह हंगामेदार साबित हो रहा है। सासाराम और बिहार शरीफ इन दो जगहों पर भले ही माहौल पहले से ठीक हुए हों, बेहतर हुए हों, लेकिन अभी भी विधानसभा के अंदर इसकी गूंज देखने को मिल रही है।